अगर आप अपने नाम पे कोई ज़मीन खरीद के रखे हैं और आपको नहीं पता pm kisan samman nidhi yojana में अगर आप रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो साल में आपको चार हज़ार या उससे भी ज़्यादा आपको पैसे मिलने वाला है। इसके लिए आपके आधार कार्ड के साथ आपका mobile number link रहना पड़ेगा, वोटर आईडी कार्ड का ज़रूरत पड़ेगा और एक बैंक अकाउंट ज़रूरत पड़ेगा और आप जो ज़मीन खरीदे आपका नाम पे है, वो ज़मीन का जो कागज़ है वो कागज़ का ज़रूरत पड़ेगा। उसके बाद आपको और कुछ नहीं चाहिए, जैसे अप्लाई कर देंगे कुछ ही दिनों के अंदर में हो जाएगा। तो वीडियो में बने रहे, मैं आपको लास्ट तक दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप किस तरह से करना है। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में आना है, आने के बाद आपको गूगल में सर्च क्या करना है, जस्ट pm kisan, यहाँ पर स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये लिख के जस्ट आपको सर्च करना है। जैसे ही सर्च करेंगे इस तरह का पेज में आ जाएंगे। अभी यहाँ पर पहला वाला जो लिंक मिल रहा है pm kisan samman nidhi, इसमें आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए इसका होम पेज पे आप आ जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक टोल फ्री नंबर आपको दाएं तरफ में मिल जाता है। अगर आपको कोई भी पूछताछ करना है, कोई भी परेशानी होता है या फिर आपका अप्रूवल नहीं होता है तो इस नंबर पे कॉल करके आप कोई भी पूछताछ या इंक्वायरी कर सकते हैं। दाएं तरफ में देखिए तीन ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, जैसे new farmer registration, ekyc यहाँ से कर सकते हैं और भी बहुत सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाता है। इस पेज को अगर स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे में आएंगे तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, जैसे फार्मर कॉर्नर लिखा है, जैसे ई के वाई सी करना, न्यू रजिस्ट्रेशन करना, स्टेटस चेक करना, बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए जो न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन लिखा है इसके ऊपर में आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए इस पेज पे लेके आ जाएगा। अभी यहाँ पर देखिए न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन फॉर्म, यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपको फिल करना है। जैसे सबसे पहले अगर आप गांव से है तो आपको पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, अगर आप शहर से है तो सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो उसके बाद आपको आधार नंबर एंटर करना है, जिसके नाम से अप्लाई कर रहे हैं उसका आधार नंबर यहाँ पर डाल दे। उसके बाद एक वैलिड mobile number यहाँ पर डालिए जो उसके पास में है, ओटीपी आएगा अभी। अभी यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करना है, बॉक्स मिल जाता है, क्लिक करना है, जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद ये जो कैप्चर आपको दिख रहा है इस बॉक्स में आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद नीचे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे ऊपर में आपने जो mobile number डाले हैं उसमें एक ओटीपी आया है जिसको यहाँ पर डालना है। डालने के बाद आपको वेरीफाई करना है। बाय चांस ओटीपी नहीं आता है तो रीसेंड ओटीपी लिखा है, यहाँ पर क्लिक करके दोबारा ओटीपी को मंगवा सकते हैं। तो ओटीपी यहाँ पर डाल दें। उसके बाद ये जो कैप्चर है इस बॉक्स में फिल कर देना है। Then उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली हो चुका है। अभी फिर से और एक ओटीपी डालना है। अभी वो ओटीपी क्या है, यहाँ पर देखिए enter Aadhaar registration mobile OTP. अभी आपके आधार कार्ड में जितने भी डिटेल्स है सब कुछ फैच करने के लिए ओटीपी यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो ऊपर में सबसे पहले जो mobile number डाला था, mobile number को वेरीफाई करने के लिए मोबाइल में जो ओटीपी आया था वो डाले थे। अभी सेकंड में जो ओटीपी आपको डालना पड़ रहा है आधार कार्ड में जितना भी डिटेल्स है फैच करने के लिए, तो उसके लिए आपके आधार कार्ड के साथ mobile number link होना पड़ेगा।
ओटीपी अगर बाई चांस नहीं आता है तो यहाँ पर क्लिक करके दोबारा ओटीपी मंगवा सकते हैं। उसके बाद ये जो कंसेंट है यहाँ पर देना है, देने के बाद आपको वेरीफाई आधार ओटीपी यहाँ पर क्लिक करना है। तो आपको लेके आ जाएगा इस मेन वाले फॉर्म पे, इस फॉर्म को आपको कम्प्लीटली फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टेट ऑटोमेटिकली सिलेक्ट रहेगा क्योंकि आधार कार्ड से फैच कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, बॉक्स मिल जाता है, बॉक्स पे क्लिक करना है, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पर बॉक्स मिल जाता है, बॉक्स पे क्लिक करना है, जो भी आपका सब डिस्ट्रिक्ट है नाम है वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से ब्लॉक सिलेक्ट करना है, बॉक्स मिल जाता है, क्लिक करके आपका ब्लॉक सिलेक्ट करना है। उस हिसाब से यहाँ पर विलेज का नाम आ जाएगा, उस ब्लॉक में जितना भी विलेज है, तो आपका विलेज कौन सा पड़ता है यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फार्मर पर्सनल डिटेल्स, यहाँ पर नाम ऑटोमेटिकली आधार कार्ड से फैच कर लिया है, फिल करने का जरूरत नहीं है। जेंडर का भी सेम केस है, फैच कर लिया है। उसके बाद कैटेगरी यहाँ पर सिलेक्ट करना है, बॉक्स मिल जाता है, जनरल आधार या फिर एस टी एस सी, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फार्मर टाइप, यहाँ पर बॉक्स मिल जाता है, क्लिक करना है। स्मॉल हेक्टर टू हेक्टर या फिर आधार, तो आपको सिलेक्ट करना है स्मॉल हेक्टर टू हेक्टर, ठीक है, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद select ID type, Aadhaar card automatically select रहेगा, अगर नहीं रहता है तो सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद टाइप ऑफ आइडेंटिटी प्रूफ, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आधार कार्ड ही सिलेक्ट रहेगा आइडेंटिटी प्रूफ के लिए। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर आधार नंबर हाइड रहेगा, यहाँ पर ऑटोमेटिकली फैच कर लिया है। mobile number ऑटोमेटिकली थोड़ी देर पहले डाला था तो यहाँ पर फिल रहेगा। उसके बाद एड्रेस ऑटोमेटिकली आधार कार्ड से फैच के लिए है, आपको डिटेल्स फिल करने का जरूरत नहीं है। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर पिन कोड आधार कार्ड से फैच कर लिया है, फिल करने का जरूरत नहीं है। उसके बाद फादर या फिर हस्बैंड जो भी नाम है, यहाँ पर आपका फादर का नाम डालना है आईडी प्रूफ देख के। उसके बाद लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी, ये आईडी नंबर आपको डालना है। स्क्रीन पे देख सकते हैं आपका जो जगह का डिटेल्स मतलब कागज है, उस कागज के कॉर्नर पे देखिए एक लैंड डिटेल्स आईडी नंबर मिल जाएगा, वो नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद रेशन कार्ड का नंबर आपको फिल कर देना है। उसके बाद date of birth Aadhaar card से फैच कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक pm kisan मानधन योजना अगर आपके नाम पे चल रहे हैं तो आपको येस करना है या फिर नो पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद जिस जमीन के बारे में आप डिटेल्स दे रहे हैं वो जमीन जॉइंट है या फिर सिंगल है, तो आपको यहाँ से दो ऑप्शन मिल जाता है, सिंगल जॉइंट, उस हिसाब से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे आना है, यहाँ पर अभी जमीन का डिटेल्स देना है। तो यहाँ पर देखिए ऐड का बटन मिल रहा है जमीन का डिटेल्स देने के लिए, तो इस ऐड वाले जो बटन मिल रहा है इसमें आपको क्लिक करना है। तो जैसे ऐड वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर और एक बॉक्स खुल जाएगा जमीन का डिटेल्स देने के लिए। तो सबसे पहले आपको खतियान नंबर, जो खाता नंबर रहता है ये यहाँ पर आपको देना है अच्छी तरह से देख के। उसके बाद यहाँ पर जो है दाग या फिर खसरा नंबर यहाँ पर डालना है अच्छी तरह से देख के पेपर में। उसके बाद एरिया टू हेक्टर यहाँ पर आपको डालना है कितना हेक्टर है, तो इसको किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, तो आपको जाना है नया ब्राउजर में, यहाँ पर गूगल में आपको सर्च करना है हेक्टर टू हेक्टर। तो किस तरह से करना है, यहाँ पर देखिए हेक्टर टू हेक्टर कन्वर्ट इस तरह से लिख के सर्च करना है। अभी आपका जो कागज है, जमीन का जो कागज है, वहाँ पर देखना है कितना हेक्टर है, कितना एकड़ है। तो यहाँ पर वन है तो वन डालिएगा, टू है तो टू डालिएगा। तो जैसे ही टू डालेंगे यहाँ पर देखिए हेक्टर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ से इसको क्या करना है, कॉपी कर लेना है, कुछ नहीं करना है, यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। जैसे कॉपी कर लेंगे, कॉपी करने के बाद यहाँ पर आके यहाँ पर पेस्ट कर दें। उसके बाद आता है लैंड ट्रांजैक्शन स्टेटस। आपका जो जमीन का कागज है ये 2019 से पहले का कागज है, तो इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको टिक लगाना है। यहाँ पर देखिए छोटा सा एक बॉक्स मिल जाता है। अगर 2019 के बाद आपका पेपर है तो इस सेकंड वाला जो ऑप्शन मिलता है इसमें आपको टिक लगाना है। तो अच्छी तरह से देख के आप डाल दीजिए। उसके बाद ऑप्शन आता है लैंड ट्रांजैक्शन डिटेल्स, बॉक्स मिल जाता है, यहाँ पर क्लिक करना है। आप अपने हस्बैंड के डेथ के बाद ये जमीन खरीदते या फिर फादर के डेथ के बाद जमीन खरीदते, यहाँ पर आप अपने हिसाब से कंफर्टेबल जिसमें है सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ऑप्शन आता है लैंड डेट, आपने इस जमीन को कौन सा डेट पे कौन सा साल पे खरीदे थे, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैलेंडर आ जाएगा। अब यहाँ पर साल, डेट सब कुछ यहाँ से अच्छी तरह से देख के पेपर में देख के सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, यहाँ पर आपको क्या करना है, एक पीडीएफ फाइल में अपलोड करना है जिसका साइज 200 केबी के अंदर में होना चाहिए। यहाँ पर चूज फाइल पे क्लिक करके अपने गैलरी में जहाँ पर भी रहेगा अपना जो लैंड डिटेल्स है यानी कागज है उसको यहाँ पर अपलोड कर देना है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर देखिए आपके सामने में नेक्स्ट पेज यहाँ पर आएगा स्टेटस। तो यहाँ पर बोल रहा है कि record has been submitted successfully, your farmer ID is. तो यहाँ पर एक फार्मर आईडी नंबर मिल जाता है जिसको आपको क्या करना है, कॉपी करके रखना है या फिर स्क्रीनशॉट मार लीजिए, यहाँ पर कहीं पे लिख के रख लीजिए या फिर प्रिंट करके रखिए। ये फार्मर आईडी का नंबर बाद में जरूरत पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारा फॉर्म जो है सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो चलिए अभी स्टेटस चेक करके दिखाते हैं किस तरह से करना है। तो फिर से आपको इस होम पेज पे आ जाना है। इस वेबसाइट में आने के बाद आपको करना क्या है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है इस पेज में, और कुछ नहीं करना है, पेज को स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर देखिए थर्ड वाला जो ऑप्शन मिलता है status of self registration farmer, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का पेज आपके सामने में ओपन हो जाएगा। अभी यहाँ पर आधार नंबर डालना है जिसके नाम से आपने अप्लाई किए थे। ये जो कैप्चर है इस बॉक्स में फिल करना है। फिल करने के बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे यहाँ पर देखिए फार्मर एप्लीकेशन स्टेटस पूरा का पूरा यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे आधार नंबर क्या है, उसका नाम क्या है, mobile number क्या डाला था, ब्लॉक कौन सा है, सब डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक कौन सा है, कौन सा डेट में आपने अप्लाई किया था, और यहाँ पर देखिए रीजन फॉर रिजेक्शन। तो यहाँ पर आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुली सबमिट हुआ है या फिर रिजेक्शन हुआ है किसी कारण की वजह से, वो यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि किसके वजह से रिजेक्शन हुआ है, या फिर अप्रूवल हो जाएगा तो अप्रूवल दिखा देगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर देखिए स्टेटस दिखा रहा है pending for approval sub district level. तो यहाँ पर अभी आपको पेंडिंग दिखाएगा क्योंकि अभी अभी हमने अप्लाई किया तो पेंडिंग दिखा रहा है। तो मेरे को 10 दिन, 15 दिन या फिर 20 दिन वेट करना है। वेट करने के बाद इसी तरह से आपको स्टेटस चेक करते रहना है। और ये जो फॉर्म है आपको क्या करना है, प्रिंट आउट करवा लेना है, ठीक है, प्रिंट आउट करके रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसी वेबसाइट के होम पेज पे जाना है, जो हेल्पलाइन नंबर है, हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना है। 20-25 दिन के बाद कॉल करके आपको बोलना है कि मैंने इस तरह से अप्लाई किया था, ये आधार नंबर है, तो वो लोग आपको पूरा का पूरा हेल्प कर देगा। फिर भी अगर नहीं होता है तो ये प्रिंट आउट करवा लीजिए और पूरा डॉक्यूमेंट लेके आपका नज़दीकी जो भी ब्लॉक है, ब्लॉक पर आपको जाना है। जाने के बाद वहाँ पर आपको बोलना है कि इसी इसी तरह से मैंने अप्लाई किया था, तो वो लोग भी आपका काम कर देगा। अदरवाइज और आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट वेट करना है पंद्रह बीस दिन, उसके बाद आपको ये सारा काम करना है, तो आसानी से आपका अप्रूवल हो जाएगा और आपको पैसा मिलने लगेगा हर साल में। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो एक लाइक करके जाना और चैनल को साथ ही साथ सब्सक्राइब करके जाना इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो आगे जाके देखने के लिए। इस तरह का फॉर्म अगर आपका कोई रिलेटिव अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अभी के अभी उसको शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।